सभी किसान भाई का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vijesh agriculture में। किसान भाई, आप जो ये वीडियो देख रहे हैं इसमें बोखना, काचरी के बेले और सकरी पत्ती के खरपतवार देखने को मिल रहे हैं। तो इस खरपतवार को कंट्रोल करने के लिए हमने जो कॉम्बिनेशन रखे हैं वो आपको बता रहे हैं। सभी कॉम्बिनेशन के डोज के बारे में, टेक्निकल फ्यूचर के बारे में, साथ ही इन सब का एक एकड़ में कितना खर्च बैठेगा और जानेंगे महत्वपूर्ण जानकारी एवं सावधानियों के बारे में। वीडियो में लास्ट तक बने रहें ताकि सही जानकारी आपको मिल सके। किसान भाई, अगर आप Vijesh Agriculture पर पहली बार आए तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले नंबर पर हमने रखा है वो टेक्निकल है IMEZATHAPYR 10% SL formulation. ये टेक्निकल चूड़ी पत्ती वाले खरपतवार के लिए बेस्ट टेक्निकल है। ये टेक्निकल आपको BASF company के Pursuit प्रोडक्ट और विलवुड कंपनी के Patriot प्रोडक्ट में देखने को मिल जाएगा। इसके डोज के बारे में अगर बात करें तो 300 से 400 एम एल प्रति एकड़ तक ले सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे स्पेशल सकरी पत्ती वाले खरपतवार कंट्रोल के लिए कौन सा टेक्निकल लेना है, तो वो टेक्निकल है Clethodim 25% W W दो सौ चालीस G L E C formulation में देखने को मिलेगा। ये टेक्निकल आपको UPL company के Centurion प्रोडक्ट और स्वाल कंपनी के Canora प्रोडक्ट में भी यही टेक्निकल देखने को मिलेगा। इसके डोज के बारे में अगर बात करें तो 200 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से लेना है। अगर चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार की संख्या ज़्यादा हो तो इसमें आप CHLORIMURON ETHYL 25% WP formulation, जो कि आपको CLORON या KLOBIN डब्बी में देखने को मिल जाएगा, इस कॉम्बिनेशन के साथ एक डब्बी मिक्स कर सकते हैं। साथ ही आप Fomesafen 11.1% W W plus Fluazifop 11.1% W W S L formulation भी ले सकते हैं। ये टेक्निकल भी चौड़ी और सकरी पत्ती दोनों तरह के खरपतवार को कंट्रोल करेगा। ये टेक्निकल आपको Du flex प्रोडक्ट में देखने को मिल जाएगा। इसके डोज के बारे में अगर बात करें तो 400 एम एल प्रति एकड़ या 40 एम एल प्रति 15 लीटर पानी में मिक्स कर आप इसका छिड़काव कर सकते हैं। प्राइस की बात करें तो चारों कॉम्बिनेशन का खर्च एक एकड़ में 1100 से 1200 रुपये के समथिंग बैठेगा। ध्यान रहे इन चारों के कॉम्बिनेशन से थोड़ा सोयाबीन की फसल पर झटका आएगा, लेकिन 8 से 10 दिनों में सोयाबीन वापस रिकवर होने लग जाएगा। खरपतवारनाशक का उपयोग करने से पहले कुछ सावधानियों को ध्यान में रखना ज़रूरी होता है ताकि खरपतवार पर बेस्ट रिजल्ट देखने को मिल सके।
जैसे छिड़काव करते समय ज़मीन में नमी होना बहुत ही आवश्यक है। छिड़काव के करीब तीन से चार घंटे तक बारिश नहीं होना चाहिए। ये जो कॉम्बिनेशन मैंने आपको बताए हैं, इनके साथ चिपको शामिल है, लेकिन कई खरपतवार नाशक के साथ चिपको नहीं आता है, इसलिए बरसात के मौसम में चिपको मिक्स करना भी ज़रूरी होता है। पानी की मात्रा कम नहीं रखना है। करीब एक एकड़ में डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी खर्च होना चाहिए। Patriot और डब्बी का घोल सेब बनाना है, सेंचुरन का भी घोल सेब बनाना है। अगर आप पंद्रह लीटर वाले पंप से स्प्रे कर रहे हैं तो अलग अलग घोल रहने दें, या आप स्प्रे मशीन से स्प्रे कर रहे हैं तो दोनों को अलग अलग घोल बनाकर इसके बाद आप मिक्स कर सकते हैं। किसान भाई, अगर आपको सोयाबीन की फसल में चौड़ी और सकरी पत्ते वाले खरपतवार को नियंत्रण करने के लिए इन कॉम्बिनेशन के बारे में अगर जानकारी सही लगी हो तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें।